Good morning all, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो, uh, आज uh, देर से आप लोग को रीडिंग मिल रही है, थोड़ा मेरा बिजी शेड्यूल है जैसा कि मैंने आपको बताया है। सो, uh, आज uh, आज भर <laughs> ठीक है, कल से आपको टाइम पे एंजल गाइडेंस भी मिला करेगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लिए एंजल गाइडेंस क्या है आप सबके लिए। DAILY ANGELE GUIDANCE में हम जैसा कि डेली ही देखते हैं कि आपके लिए एंजल्स, आपके एंसेस्टर्स आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, यही हम देखेंगे, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं रीडिंग को। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी, जो भी व्यूअर देख रहे हैं please guide me, please guide me. उनके लिए क्या एंजल गाइडेंस रहने वाली है, please guide me, please guide me, please guide me. Okay, five of Gabriel का कार्ड है, ठीक है, please guide me. Four of Gabriel, okay, four और five, okay, hmm, please guide me, please. Okay, ten of Michael का कार्ड है, चलो ठीक है। हम्म, सो यहाँ पे जो कार्ड्स हैं आपको दिख रहे हैं अच्छे से कार्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे बता रहे हैं कि आपके रिलेशनशिप के लिए यहाँ पे मुझे लगता है, या फिर कहें तो बिजनेस, जो भी आपके लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, देखो यहाँ पे आ, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों का ब्रेकअप हो गया है और बहुत सारे लोग अपने ब्रेकअप के दर्द से, ब्रेकअप के दर्द और तकलीफ़ से जूझ रहे हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टेन ऑफ माइकल का कार्ड है जो कि मुझे बता रहा है कि आप लोगों का ये दर्द, ये तकलीफ़ बहुत ज़्यादा आपको फील हो रहा है, मतलब आप खुद ऐसे फील कर रहे हो ना जैसे कि होता है ना कि हाँ मैं इसी एनर्जी में रह गया हूँ, है ना, जैसे कि दिल टूटा है, तकलीफ़ हो रही है, रो रहे हो और ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपका पर्सन आपकी लाइफ में आएगा ही नहीं, और या फिर आपके बिजनेस से है या फिर जॉब से रिलेटेड है, तो आप इतने ज़्यादा परेशान हो कि कहने लायक नहीं है, ठीक है। मतलब कि आप होपलेस हो गए हो, ठीक है। आपको लगता है कि शायद अब नहीं हो पाएगा आगे, आगे मैं कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगा, कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगी, है ना। सो इस टाइप की निगेटिविटी आपके माइंड में आ रही है। तो मुझे दिखता है कि ये जो सिचुएशन है, ये जो दर्द है, ये जो तकलीफ़ है, अब ये जो है ना एंड होने वाली है, ठीक है, ख़त्म होने वाली है अब। और यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि अब अब आप फाइनली फ्री हो जाओगे, फाइनली फ्री, मतलब कि हर ये जो दर्द है, ये जो तकलीफ़ है, इससे फ्री हो जाओगे, क्योंकि इसमें एंजल आपको हेल्प करने वाली है। सो एंजल गाइडेंस यही दी जा, दी जा रही है कि ये जो दर्द है, ये जो तकलीफ़ है, इससे आप बाहर निकलो, ठीक है, क्योंकि इस दर्द में, इस तकलीफ़ में रहोगे, इस सिचुएशन में जो चैलेंजेस आपके सामने आए हैं जो ये कार्ड भी मुझे क्लियर बता रहा है कि आपके सामने जो भी चैलेंजेस हैं, जो भी सिचुएशन है, उसको आप घबरा रहे हो डील करने से, तो उस एनर्जी से बाहर निकलो ना। जो ड्रामा लोग क्रिएट कर रहे हैं आपके सामने, उस ड्रामे को वहीं छोड़ो, वहीं हटो, ठीक है। तो कार्ड्स बता रहे हैं, एंजल गाइडेंस बता रही है कि आप पेशेंस रखो, आपकी हेल्प करने के लिए बहुत सारे लोग हैं, आपकी एंजल्स हैं, आपके एंसेस्टर्स हैं, आपके पेरेंट्स हैं, है ना। तो यहाँ पे आपको एंजल गाइडेंस दी जा रही है कि आपको घबराना बिल्कुल नहीं है, टेंशन में बिल्कुल नहीं रहना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सब आपके साथ है, ठीक है। यहाँ पे पास्ट को पीछे छोड़ो, कार्ड्स क्लियर बताते हैं कि पास्ट को पीछे छोड़ो, जो बीत गया वो बीत गया, है ना। वो दोबारा लौट के या फिर दोबारा उस टाइम पीरियड में जाके हम सही नहीं कर सकते। सो जो बिगड़ा हुआ है उसको हम खुद बना सकते हैं। एंजल्स गाइडेंस यही दी जा रही है कि आपको जो चीज़ें बिगड़ी हुई हैं, ठीक है, उन चीज़ों को बनाओ, है ना, ना कि अपने आप को ब्लेम करो, अपने आप को सज़ा दो कि नहीं ये हो गया वो हो गया। अरे आपका लाइफ पार्टनर, यानी कहें तो आपका, आप जिससे लव करते थे, जिनसे आपका ब्रेकअप हो गया, यही सोचो ना कि हाँ उसका साथ मेरा यहीं तक था, मेरा और उसका साथ बस यहीं तक था, आगे लाइफ और भी बड़ी है, है ना, और भी मुझे लोग मिल सकते हैं। एक जब ब्रेकअप होता है तब लगता है कि नहीं उसके जैसा नहीं मिलेगा, लेकिन देखो आप नहीं जानते हो, ईश्वर ने कुछ अच्छा ही लिखा है आपके नसीब में, ठीक है। ये समझो कि हाँ मुझे, मैं अच्छी हूँ सो मुझे अच्छा पर्सन ही मिलेगा, मैं वेल डिज़र्व करती हूँ, है ना, ऐसे सोचो, ठीक है। देखो आप कितनी अच्छे से मूव करते हो, ठीक है। तो ये बहुत सारे लोग मुझे दर्द तकलीफ रो रहे हैं, है ना, अपने पार्टनर के लिए, स्पेशली लव लाइफ के लिए मुझे ज़्यादातर दिख रहा है कि बहुत सारे लोग अभी करेंट सिचुएशन में बहुत अपने लव लाइफ को लेकर के परेशान हैं, ठीक है। सो ये परेशानी को हटाओ, ख़त्म करो, ठीक है, मूव ऑन करो। ब्रेकअप हो गया, मूव ऑन करो, जिसको आना है वो आएगा, नहीं आना है नहीं आएगा। आप, आप अपनी ज़िंदगी दूसरे के लिए क्यों बर्बाद कर रहे हो, है ना। सो एंजल गाइडेंस यही दी जा रही है कि बर्बाद मत करो, ज़िंदगी एक मिली है, इंजॉय करो अपनी ज़िंदगी में, ठीक है। और यहाँ पे फोर ऑफ गैब्रियल का कार्ड है, ठीक है, जो कि मुझे बता रहा है कि देखो इस एनर्जी से बाहर निकलने के लिए आपका, मुझे दिखता है कि आपको सेलिब्रेट करना चाहिए। यहाँ पे आपकी ज़िंदगी में, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीनों कार्ड्स एक दूसरे को रिलेट कर रहे हैं कि आपके लाइफ में जो बर्डन है उसको, उसको ख़त्म करो, उसको हटाओ, ठीक है, और ख़ुद को फ्री करो। जो सिचुएशन है आपके सामने उसे फ्री करो, इंजॉय करो अपनी लाइफ, पार्टी करो, है ना, सेलिब्रेट करो, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में कुछ अच्छा होने वाला है। आप ये सोच के चलो कि मैं, मेरी लाइफ में जो है ना सब चीज़ अच्छा ही अच्छा होगा, बुरा तो कुछ होने ही वाला नहीं है, ठीक है। जो बीत गया सो बीत गया, उसकी जिम्मेदार मैं हूँ, बट अब मैं आगे नहीं, आगे मैं जिम्मेदार नहीं, मैं अपनी खुशियों की खुद आ, मेरे हाथ में, मेरी खुशियाँ खुद मेरे हाथ में हैं, सो मैं खुद बना सकता हूँ, खुद बना सकती हूँ अपना फ्यूचर, है ना। सो यही कार्ड्स बता रहे हैं कि आपको ऐसे सैड रहने की ज़रूरत नहीं है, आप खुल के देखो कि हाँ क्या क्या चीज़ें हैं आपके सामने, ठीक है। सो मुझे जहाँ तक कार्ड्स बताते हैं कि आपको सैड नहीं रहना है, सिचुएशन में ये जूझना नहीं है, लड़ाई झगड़े से दूर रहना है, ठीक है। सो यहाँ पे कार्ड्स क्लियर बताते हैं कि इन सारी एनर्जी से दूर रहो, ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए, ठीक है। सो ये रही एंजल गाइडेंस आप लोगों के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।